एक बार जटपट फैमिली जंगल में पिकनिक मनाने आती है और जटपट से कैंप लगाती है अरे ये शोर कैसा क्या तुम्हें नहीं पता जंगल में कोई आया है कौन जंगल के मस्त महौल में खाने का लिया मज़ा और चारो तरफ गंदकी भैला कर पर्यावरन को दी सजा जटपट में सोचा कि जंगल में आये हैं तो क्यों ना शिकार का मज़ा लिया जाए और किसी ना किसी जानवर को पकड़ लिया जाए अरे बोड़ा दिख गया चीते की बच्चे को पिंजरे में देख चीडिया दोर से चिलाई और पूरे जंगल में हर्चल मचाई सारे जानवरों ने एक सभा बुलाई जिसमें चूहे राजा ने अपनी बात बताई और सभी जानवरों ने हां में हां मिलाई जटपट की इस करतूद से सभी जानवरों को गुस्सा आया और उससे सबक सिखाने के लिए चूहे राजा ने एक प्लैन बनाया जब सुभा बंटी नजर ना आया तो जटपट परिवार बड़ा घबराया जब उन्होंने बंटी, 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 का शोर मचाया तब साप ने फुनकार कर जबरों का संदेश सुनाया क्या हुआ जटपट, घबरा गए, तुम्हारा बंटी हमारे पास है, सकुशल पर अब पता चला, कि जबरों को उनके परिवार से अलग कर, तुम मनिश्य उनके साथ कितना अन्याय करते हो अपने बच्चे को अपने से अलग पाकर, जटपट को हैसास हुआ, कि जाने अंजाने में अलत काम हुआ जटपट ने चीते के बच्चे को छोड़ दिया, और जानवरों ने बंटी लोटा दिया कर दो कर दो कितने, तो कॉपट को